ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आप सभी का बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है। आज हम बात करने वाले हैं कि लौंग के ऐसे चमत्कारिक उपाय जो आपके जीवन में एक बहुत बड़ा बदलाव ला सकते हैं। काम कोई नहीं बन पा रहा, व्यापार नहीं चल रहा, नौकरी, रोजगार, पैसा, सब चीज़ों में हम बहुत स्ट्रगल के मोमेंट में हैं, बहुत स्ट्रगल चल रहा है, काम चीज़ें यथावत रुकी हुई है। तो सभी में एक अलग सी तेजी चाहते हैं तो लौंग का ये उपाय आपका जीवन बदल सकता है। ये उपाय क्या है, कैसे करना है, इसमें कौन सी सावधानियां रखना है और कब कब करना है, ये सभी आज इस वीडियो में जानने वाले हैं। लेकिन उससे पहले एक निवेदन है कि चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में भोलेनाथ का कोई एक नाम लिखें और अगर ये वीडियो अच्छा लगता हो आपको पूरा देखने के बाद तभी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ सबसे पहले कमेंट्स में भोलेनाथ का कोई एक नाम जरूर लिखें। लौंग के जो उपाय हैं, लौंग का जो चमत्कारिक उपाय है, इससे शत प्रतिशत आपको फायदा मिलेगा ही दोस्तों। ये बात अपने दिमाग में बिठा लें, बस सिर्फ आपको करने की आवश्यकता है पूरे भाव और पूरे श्रद्धा के पूर्वक। अगर वर्तमान जीवन में कोई तकलीफ परेशानी से आप गुजर रहे हैं और आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना हमसे, स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं, उसका फीस शुल्क लागू है दोस्तों। अब आपको करना क्या है इस उपाय में, अब आज यहाँ से बारीकी से समझ ले। सबसे पहले आपको एक लौंग ले और बनारसी पान, बनारसी पान बाजार में मिल जाता है, वो लौंग हमारे घर से होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप पान बनाए उसमें लौंग डलवा लिया, वो लौंग पहले घर लाकर रखें कुछ और उसके बाद बनारसी पान, बनारसी पान के ऊपर वो जो घर से हमारे रखा हुआ लौंग है वो लौंग रखें और घर से ही बजरंग बली का जो भी मंदिर हो वहाँ पर वो पान चढ़ाना है आपको। सबसे पहला आपको ये उपाय करना है, उस पर लौंग रखकर चढ़ाना है। दूसरा उपाय आपको करना है कि जहाँ भी भोजन हो, भंडारे हो, जहाँ पर भोजन होते रहते हैं वहाँ पर लौंग दान करें, क्योंकि कई बार मसालों में लौंग की आवश्यकता होती है, उससे बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। तीसरा है कि लौंग और नींबू दोनों अपने घर में एक पोटली में बांध कर रखें लाल कपड़े में, इससे भी आपको बहुत फ़ायदा होगा। इन उपायों से आपके जीवन में एक सकारात्मक परिणाम होगा।